Cross Cultural Psychology में अब जो टॉपिक हम लेके आगे चलेंगे वो है Culture and Dreams. हम कॉन्शसनेस की बात कर रहे थे और कॉन्शसनेस की क्या-क्या हालतें होती हैं, ऑल्टर्ड कॉन्शसनेस क्या होती है और कल्चर्स में इसको किस तरह से ऑल्टर्ड स्टेट्स को इस्तेमाल होती नज़र आती हैं, किस किस तरह एक एक्सप्रेशन होता है कल्चरल या रिलीजियस चीज़ों का जो कि ऑल्टर्ड स्टेट्स में होता है। अब एक जो स्टेट है ऑल्टर्ड वो है ड्रीमिंग। तो क्या कल्चर का ड्रीम से कोई ताल्लुक है? क्योंकि ख्वाब सब देखते हैं, गोरा हो काला हो, दुनिया के किसी हिस्से में रहता हो, आज का इंसान हो या अब से 2000 साल पहले का इंसान हो, ख्वाब हमेशा से मौजूद रहे हैं। तमाम मजहबी किताबों में ख्वाबों की तरफ बहुत इशारे हैं और वो हिस्ट्री के और अहम मुकामात पे एक ख्वाब का कहीं ना कहीं बयान आपको मिलेगा। पैगम्बरों ने किस वक्त क्या ख्वाब देखा और किसी जाने वाले से ख्वाब में किस तरह लोग उनको देखते हैं और उसके बारे में पूरी एक ताबीर की साइंस है जिसको इंटरप्रिटेशन ऑफ Dreams कहते हैं। इस्लाम में इसकी जो किताब है उसको ताबीर रोया में ये जमा किया गया है जो इमाम सीरीन ने मुरत्तब की, लेकिन ख्वाबों की ताबीर का इल्म हज़रत अली करमुल्लाह वजहो के पास था और उनसे ये इमाम सीरीन ने उनकी ज़बानी रिवायत से, क्योंकि उस वक्त लिखने का इतना रिवाज नहीं था, जमा करके और पूरी किताब मुरत्तब की और उसमें अलिफ से ये तक हर वो चीज़ जो कुर्रा अर्ज़ पे मौजूद है, हर वो चीज़ जो हमारे जिस्म का हिस्सा है या कुरान की आयतें हैं या नेचुरल फिनोमेना है, उन सबको अल्फ़ाबेटिकली हरूफ तहजी के एतबार से उसका बताया गया कि अगर आपने अंगूर देखा तो क्या है और आग देखी तो क्या है, और अगर आपने पौधा देखा और पौधा जो है वो आपने तोड़ा फल या किसी जाने वाले शख्स को देखा। It's a very systematic and fully compiled dictionary और encyclopedia of interpretation of dreams, और ये तमाम में मौजूद होता था। इजिप्ट में ख्वाबों की ताबीर बताने वाले लोग होते थे। इसका मतलब है कल्चर में हमेशा से तारीख़ में ख्वाब के बारे में कुछ मालूमात और कुछ रोल रहा है, ख्वाब बहुत अहम रोल रहा है उसका। कल्चर हमें वो टेम्पलेट या वो नक्शा देता है जिसके ज़रिए हम जो ख्वाबों में हमें इमेजरी है, जो तसव्वुरात है या तख़य्युल है, वो हमें समझने में मदद मिलती है। उसका एक्सप्रेशन भी होता है, उसकी इंटरप्रिटेशन भी होती है। ये जो ड्रीम के इमेजेस हैं वो कल्चरल क्रिएशन भी हैं। उसका जो कंटेंट है यानी उसमें क्या मवाद है, उसका जो स्टाइल है और वो कितने ज़्यादा आ रहे हैं और किस वक्त होते हैं, तो वो एक कल्चर से दूसरे कल्चर में आपको उसका फ़र्क जो है वो मिलेगा। मॉडर्न साइंस उसके ऊपर कुछ और कहती है।
लेकिन Culture, क्योंकि रिलीजन और Culture जुड़े हुए हैं एक दूसरे से, तो वो कुछ और तरह ख्वाबों के बारे में बात करते हैं। अपने Culture पे बेस करके हर इंसान ख्वाब में जो फिनोमेना उसे नज़र आ रहा है उसको मुख्तलिफ़ तरीके से एक्सपीरियंस करता है। जो Dreams है ना, ये रियलिटी को फैला भी देते हैं, धुंधला भी कर देते हैं, और ये Culture को फैलाने और डाइवर्सिफाई करने यानी उसमें तनव्वो पैदा करने में काम आते हैं। Dreams से लोग जो है वो कई ऐसी चीज़ें जो उनके अंदर चल रही होती हैं उसको हल कर लेते हैं, रिजॉल्व कर लेते हैं। अंडरस्टैंडिंग ऑफ रियलिटी आपके लिए जो है वो खुल जाती है, क्योंकि हर रियलिटी अल्फाज में और शऊर में नहीं बयान की जा सकती। इसके बारे में मैंने मौलाना अहमद जावेद साहब को कहते सुना है कि ख्वाब हमें जज्बाती तौर पे पुख्ता करने के लिए भेजे जाते हैं। एक और सेइंग है कि जब वही का दरवाज़ा बंद हो जाएगा तो इंसानियत के पास सिर्फ ख्वाब ही होंगे जिनके ज़रिए वो एक और दुनिया और एक और सतह से आ, अपना राब्ता रख सकेगा। और ख्वाब हर एक को आते हैं। ख्वाबों की साइंस में जाने का इस वक्त मौका महल नहीं है, लेकिन ख्वाब किस टाइम आया है, बताने वाले के चेहरे पे क्या रंग था और बताने वाला कैसा है। हज़रत अली जब के पास जब कोई आता था तो ये तमाम चीज़ें देखते थे, और यही इमाम सीरीन ने भी बयान किया हुआ है। ग्रीक जैसे मैंने कहा या इजिप्शियन, उनके यहाँ भी ख्वाब बताने वाले बड़े आला पाए के आलिम या स्कॉलर या काहन या कुछ समझे जाते थे। Dreams also promote cultural diversification यानी कल्चरल तनव्वो। Dreams नई नई सॉल्यूशंस भी सजेस्ट करते हैं। ख्वाब में वो बात आ जाती है समझ में, वो हल समझ में आ जाता है जो कि हमें शायद जागते में सोचने से नहीं आता, क्योंकि उस वक्त ब्रेन एक और लेवल पे काम करता है। जाने वालों के ख्वाब, इसके ऊपर बहुत सी बातें होती हैं। ये हकीकत है जो आखिरी बात मैं इस पर समझी हूँ अपने तजर्बे से और इनके इस किताब में पढ़ के, और एन मेरी शिमल ने भी ख्वाबों का इस्लाम में जो रोल है उस पर काम किया हुआ है। जाने वालों के जो ख्वाब हैं वो दूसरी दुनिया के मैसेज है, और जाने वाला जो है वो जिस दुनिया में है वो झूठ नहीं बोल सकता, वो अपने बारे में कोई बात नहीं बना सकता, इसलिए वो जो कह रहा होता है, जिस हालत में होता है, वो बिल्कुल सच होती है। ड्रीम जो है वो हमारे माइंड को अपडेट करते हैं कल्चरली। ये जो रेम स्लीप होती है ये एक लेवल होता है स्लीप का जिसमें ज़्यादा गहरी होती है, तो उसमें इमोशनल और मोटिवेशनल कंटेंट ज़्यादा होता है, जबकि नॉन रेम स्लीप जो है वो ये होती है कि जो कुछ आज हुआ, आज या कल या पहले, वो उन्हीं ख़ास इवेंट्स या वाक़यात को दोहराती रहती हैं। हम बिल्ड करते हैं, अपडेट करते हैं, और जो कल्चरल Dreams की थेरीज़ हैं वो अपनी अगली नस्लों को पहुंचाते रहते हैं, बातों में, किस्सों में, कहानियों में। Dreams are one of the main reasons that supernatural beings are part of cultural models of reality.